हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने वाली हूँ, जिसका नाम है एक स्वयोग नहीं था उसका प्यार मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ वै उसी कॉलिज की स्टूडन थी जहां मेरे पापा पढ़ाते थे यूं तो मैंने उसे कई बार देखा था, लेकिन एक बार वै मेरे सपनों में आकर कुछ ऐसी यादें दे गई कि आज भी मैं उसी सपने में जीना चाहता हूँ लेकिन मैंने इस बात पर बिलकुल बिद्यान नहीं दिया क्योंकि मुझे यह इश्क विश्क की बातें बड़ी ही अजीब लगती है मैंने यह कभी नहीं सोचा कि आने वाले दिनों में मैं उसे इतना चाहूँगा कि मेरा दिल और दिमाग बस हर पर उसी कियादों में क्याद रहेगा कुछ दिनों बाद उस कॉलेज का एक ग्रूप विजिट के लिए गया मेरे कुछ दोस्त भी उसी क्लास में पढ़ते थे जो मुझे भी साथ लेकर गए पहले तो मैंने बहुत ही मना किया लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि वह भी बहां आ रही है तो मैं तुरन तयार हो गया उन आने वाले दिनों ने मेरी सारी जिन्दगी बदल कर रख दी हम दोनों पूरे टूर में साथ साथ रहे और बहुत मौज बस्ती भी की जिसे वे हैं आज भी बूल नहीं पाई है उसके बाद मैंने उससे कई बार फोन पर बात करने की कोशिश भी की कुछ ही दिनों बाद वैलेंटाइन डे आया मैं इस मौके को गवाना नहीं चाहता था क्योंकि मैंने अपने कई दोस्तों को तड़पते देखा है वे अक्सर यही कहा करते थे कि काश मैं भी यह कहा पाता लेकिन मैं कभी काश नहीं कहना चाहता था इसलिए मैंने उससे अपने प्यार का इजहार कर दिया लेकिन शायद तब तक बहुत देर हो चुकी थी मुझे पता चला कि वे किसी और को चाहती है और वह लड़का भी उससे बहुत प्यार करता था मैंने उसके लिए कॉलिज में एक गाना भी गाया जिसे मैं आज तक भूल नहीं पाया हूँ वह मुझे से एक साल बड़ी थी लेकिन मैंने ऐसी किसी भी पात पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं उसके प्यार में इस कदर टूब गया था कि मुझे सिर्फ और सिर्फ खुशी की ही तलास थी 2006 को मैं भी नहीं बूल सकता क्योंकि यह साल मेरी जिन्दगी का सबसे खुबसूरत साल बन गया था कई बार सुचता हूँ उसका मेरे सपनों में आना और मुझे इस तरह से देखना उसका मुझे कुछ ना क्या कर बहुत कुछ क्या जाना यह सब कुछ एक सायोग नहीं हो सकता थैंक्स फॉर वाचिंग अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड कमेंट करें और दो नट फॉगेट तो सबस्क्राइब